क्या देख रहा है भाई? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो। हार्दिक पांड्या भी लाइक कॉन्ट्रैक्ट में ये वाली कुटाई तो लिखी नहीं थी भाई जान यार भाई, ये तो बहुत ज्यादा कूट दिया यार मेरे पांडु को।
लग गए।
छछुंदर के सर पे न भाए चमेली, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली। क्या बना के मारा है वैसे आज मुंबई इंडियंस को?
कुत्ता बना दिया उन लोगों ने।
लाइक करो, सब्सक्राइब करो, मीटर खींच के रखो, ढील नहीं देनी भाई साहब, खींच के रख दिया मीटर, बावला बना दिया। बावला हूं मैं बावला, बावला है तू बावला, ये कह रहा होगा आज हार्दिक पांड्या। आओ जरा फटाफट खींच के रखो काम। मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था, अगर मुंबई इंडियंस ने और हार्दिक पांड्या ने rohit sharma के साथ अगर गलत किया है तो भाई लोगों भरोसा रखना मेरे पे नहीं, ऊपर वाले के ऊपर भरोसा रखना, क्योंकि उसकी जो मार है ना, वो जब मार मारता है ना भाई, दिखाई नहीं देती, लगती बहुत जोर से है। मुझे लगा था हार्दिक पांड्या शायद सुधर गया होगा, शायद उसको फर्क पड़ गया होगा। 277 रन बना देती है सनराइजर्स हैदराबाद, आईपीएल का रिकॉर्ड तोड़ देती है, हड्डियां भी तोड़ देती है, लेकिन वापस जब जा रहा था तो हंसते हुए जा रहा था। इस लेवल की बेशर्मी यार किस तरीके से आप लेके आ सकते हो भाई लोगों, ये नेक्स्ट लेवल की बेशर्मी है भाई लोगों। लेकिन मैं तुम्हें एक पिक्चर दिखाता हूं सबसे पहले, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। समय किस तरीके से बदलता है, मैंने कहा ना उसकी जो मार है वो बहुत डेंजरस होती है भाइयों, बहुत डेंजरस। ये देखो आज मिस्टर हार्दिक पांड्या ने, कितना बड़ा कप्तान है, जरा ध्यान से सुनना मुझे अगले 20-22 मिनट कम से कम, हमारा लाइव खैर एक घंटे का रहेगा, मुझे बड़े ध्यान से सुनना। हार्दिक पांड्या कितना बड़ा कप्तान है आज तुमको तीसरे ओवर में पता लग गया होगा। आज rohit sharma को कप्तानी करनी पड़ी है भाई लोगों, अगर मैं गलत कह रहा हूं तो बताओ मुझे कमेंट बॉक्स बॉक्स में, एग्री और डिसएग्री करो। आज rohit sharma को तीस, तीसरे ओवर में हाथ खड़े कर दिए थे इस भाई ने। जैसे ही वो कैच छूटा है ट्रेविस हेड का, टुल्ले का, टुल्ला ही है वो, ऐसे ही चलता है वो, जब चलता है तो ऐसे चलता है, नहीं तो नहीं चलता वो। मुझे तो अच्छा भला पहले ओवर में कैच दे दिया था। टिम डेविड ने जो कैच छोड़ा है ना, और वो वो छोड़ा कहां है, छुड़वाया है ऊपर वाले ने। बिलीव रखो भाई लोगों, बिलीव रखो। मैं आपको हमेशा एक बात बोलता हूं, जो आदमी अपने काम के लिए ईमानदार नहीं है ना भाई, जो आदमी अपने काम के लिए ईमानदार नहीं है, उसको लगता है मैं आगे बढ़ रहा हूं, लेकिन असल में उसको पता लगता नहीं है, वो धड़ाम से नीचे गिरता है।
तीसरे ओवर हाथ खड़े कर दिए कि रोहित भाई मुझे नहीं समझ में आ रहा कहां खड़ा करूं, किसको खड़ा करूं, खुद कहां खड़ा हो जाऊं। रोहित पता क्या कहता, चल बाउंड्री पे। ये होता है। और जो ये सस्ते कमेंटेटर बैठ के बोल रहे हैं ना भाई कि देखो देखो कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन नहीं है, वो घुटने टेक चुका है rohit sharma के आगे। वो कह रहा भैया मुझे नहीं समझ में आ रहा भाई। आज रो, आज आज कहीं ना कहीं हार्दिक पांड्या आज मान गया है अंदर ही अंदर कि भैया गलती मुंबई इंडियंस से नहीं, गलती मुझसे भी बहुत भारी हो गई है कि मैंने ये ऑफर एक्सेप्ट किया है। हाँ, लेकिन कुटाई कुटाई तो लिखी नहीं थी यार तुमने कॉन्ट्रैक्ट में। ए मुंबई इंडियंस वालों, नीता ताई और वो आकाश अंबानी देखो कैसे बैठे हुए थे, ऐसे बैठे हुए थे जैसे ये भैंसियां चराने वाले हैं और इनकी भैंस कहीं गायब हो गई है। नीता ताई तो मैच ही नहीं देख रही थी, वो तो फोन पे लग गई आखिरी में। हालांकि नीता ताई को एक बहुत अच्छा मंत्र आता है, मंत्र मंत्र सब भूल गई आज तो। उधर से काव्या मरन कंट्रोल में सेलिब्रेट कर रही है, ये बहुत अच्छा लगा देख के। अब जरा आ जाओ भाई लोगों मैच पे। हार्दिक पांड्या सबसे चलाक कप्तान है, सबसे कप्तान तो नहीं कहूंगा, सबसे चलाक इंसान है। अभी प्रूफ देता हूं, अभी साबित कर देता हूं, अगले दो मिनट दे दो मेरे को, पहले सुन लो फिर एग्री और डिसएग्री करना। और लाइक और सब्सक्राइब रुकने नहीं चाहिए हैं। आज इस लाइव में मुझे नहीं पता तुम कितने भाई लोग सब्सक्राइब करोगे, लेकिन बस मेरी सुन लो तुम एक बारी। जैसे ही हार्दिक पांड्या जी को पता लगा, सबसे पहले तो मैं बताता हूं, ये इंसान इतना बड़ा कप्तान है, ये बंदा इतना बड़ा बॉलर समझता है भाई अपने आप को। तुम लोग ये मत समझो कि ये rohit sharma की सिर्फ डिसरिस्पेक्ट करते हुए आ रहा है दो ढाई महीने से, नहीं, ये आदमी जसप्रीत bumrah को भी कुछ नहीं समझता है। टॉस होता है, बॉल सेलेक्ट की जाती है, आप चाहे बैटिंग करो चाहे बॉलिंग करो, बॉल दोनों कप्तान सेलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन कप्तान सेलेक्ट करते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं होता अगर कप्तान चाहे तो अपने बॉलर से भी बॉल सेलेक्ट करवाता है। ये बंदा इकलो, एक अकेला जाके बॉल सेलेक्ट करता है। पैट कमिंस का समझ में आता है, वो बंदा कप्तान है, वो तो यार बॉल सेलेक्ट करेगा, समझ में आता है। अरे तू जसप्रीत bumrah से ही सलाह ले ले यार। जस्सी अपने चार ओवरों में पिछले मैच में चौदह रन दिए थे उसने, तेरे पहले ओवर में तेरह थे। ये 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 समझता ही कुछ नहीं भाई, अपने आप अपने से बड़ा किसी को मान ही नहीं रहा ये बंदा यार। उसके बाद पहला ओवर, आ, पहला ओवर किसका था आज, मैं थोड़ा पहला ओवर भूल गया, उसका था ना वो लड़के का, वो जो है एक नाबालिग बच्चा लेके आए हैं ये आ, महाफा है ना, एक मफापा मफापा मखाका मखाका जो भी है। अरे वो नाबालिग है सत्रह साल का। जब इसने ये देखा ना भाई, देखो ये कितना चालाक है। अब मुझे बताओ, अब अब एग्री और डिसएग्री करो। जब इसको ये पता लगा ना ट्रेविस टुल्ला है सामने और ये उधेड़ देगा पहले ओवर में ही, मेरा तो ये काम खराब कर देगा, इसने ओवर नहीं कराया पहला। आज क्यों नहीं कराया भाई?
क्या दिक्कत होगी? आज क्यों नहीं कराया? उस दिन तो बड़ा तूने पहला ओवर करा लिया। पहले ओवर में पड़ गए जी सात रन, सात ही रन आए थे सिर्फ। दूसरा ओवर हार्दिक पांड्या ने कराया, कितने? ग्यारह रन पड़े। चलो यहां तक भी ठीक था, विकेट भी छूट गया, खैर वहां पे कैच भी छूट गया। फिर तीसरा ओवर ये उसी को देता है, किसको? वो वो सत्रह साल के बच्चे को। वहां ओवर बनता था bumrah का, इसने एक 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 छोटे बच्चे की जिंदगी के साथ खिलवाड़ किया है। और आखिरी ओवर मुलानी को, ये ये, ये कप्तान है यार भाई यार, ऑलरेडी दो सौ साठ बासठ बन चुके हैं, मतलब ढाई सौ पार हो चुका है, और तुम आखिरी ओवर मुलानी को दे रहे हो। इसने मुलानी के साथ भी खिलवाड़ किया है भाई। मुंबई इंडियंस आज तक पहचानी जाती थी, यंगस्टर बनाती है, अच्छे अच्छे यंगस्टर प्रोड्यूस करती है। ये सारे यंगस्टर को खा जाएगा, याद रखना मेरी बात। ये मुंबई इंडियंस ने अपना ना काल, अपना काल बुला लिया है मुंबई इंडियंस ने पैसे देके। फिर चौथे ओवर में लेके आता है ये bumrah को। अच्छा अब सुनो जरा ध्यान से, पहला ओवर डाला उसने सत्रह साल वाले बच्चे ने, साउथ अफ्रीका वाले ने। दूसरा ओवर हार्दिक ने डाला, ग्यारह रन पड़े। तीसरे ओवर में उसको सत्रह साल वाले नाबालिग बच्चे को बाईस रन पड़ गए, मतलब टुल्ला एक्टिवेट हो गया था। फिर क्यों नहीं आया चौथा ओवर लेके? वहां पे क्यों नहीं कराया? पता क्यों नहीं कराया? क्योंकि टुल्ले ने डाल लिया था सबको नीचे। आगे बढ़ो, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, मीटर खींच के रख। आगे की रणनीति सेम है, प्रोग्राम में कोई चेंज नहीं है, एज पर प्लानिंग चलेंगे सब भाई लोग, प्रोग्राम सेम है। रोहित भाई के रन चाहिए, जस्सी भाई का अच्छा स्पेल चाहिए, वो आ गया है, ठीक है, एक अच्छा स्पेल है। अब यहां से रोहित के रन चाहिए, ठीक है। हार्दिक पांड्या की कप्तानी बिखर गई है, छिंदी छिंदी हो गई है। वो जैसे झाड़ू नहीं झाड़ू नहीं बंधा होता ऊपर से, और झाड़ू की वो खुल जाए ऊपर से वो रस्सी सी, तो सारी तिल्लियां ना बिखर जाती हैं, तो ऐसे बिखर गई है भाई हार्दिक पांड्या की कप्तानी। तो मतलब ये पांच बार के चैंपियन से बड़ा कप्तान है, ये जसप्रीत bumrah से बड़ा कप्तान है। और मुझे तो लग रहा है ऐसी कुटाई देख के, तुम हाँ या ना करना, मुझे तो लग रहा है ऐसी कुटाई देख के कहीं सूर्य कुमार यादव स्टोरी ना लगा दे। वो उस वो लगाने ही लगता है स्टोरी बार बार सूर्य भाई, उसको बाद में पता लगता है ओ तो पे, अरे अरे यार मैं तो मुंबई इंडियंस का ही बंदा हूं। मैं सच बता रहा हूं, अगर एक बार और ऐसी कुटाई हो गई ना, वो सच में स्टोरी डाल देगा, याद रख लेना मेरी बात ये। तो भाई लोगों, आईपीएल का एक नया रिकॉर्ड बना है। देखो भाई, हम ना क्रिस गेल से तो उम्मीद रखते हैं कि भाई इस तरीके की तबाही मचाएगा, और एक बंदा कई बार मचा देता है। यहां क्या था, एक बंदे ने नहीं मारा है, यहां पे सबने कहा है, सनराइजर्स हैदराबाद के सारे लड़कों ने कहा भाई देखो सुनो रे बात सुनो, मिलके कूटेंगे, एक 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 बंदा नहीं कूटेगा, हाँ कहीं एक बंदा लूट लो हार्दिक को, नहीं सारे कूटेंगे, सारे लाइन लगा लो, सब कूटेंगे एक एक करके, हाँ कोई थोड़ा कूटेगा कोई ज्यादा।
अब हालांकि ये सनराइजर्स हैदराबाद के सारे प्लेयर अभिषेक शर्मा उसको मयंक अग्रवाल को कूटेंगे कि तू हमारी प्लानिंग में क्यों नहीं शामिल था, तुझे ये सही ही किया था उसने राणा ने, लेकिन उसको चलो छोड़ दो, कोई बात नहीं। लेकिन एक बार फिर से भाई लोगों, अगर किसी टीम का ओपनर तबाही मचा सकता है तो भाई फिर क्या ही बात है। मैं अब थोड़ा सा बता देता हूं कि मैं मुंबई इंडियंस के बारे में स्टार्टिंग से एक बात कर रहा हूं। बहुत भाइयों ने कहा अरे नहीं कुछ नहीं होता, कप्तान तो हटा ही देते हैं, सब हटा देते। मेरी सुनो रे बात, एक ना तरीका होता है हर चीज को करने का। पहला मैच हार्दिक पांड्या सिर्फ अपनी कप्तानी की वजह से मारा गया है, सिर्फ अपनी कप्तानी की वजह से। यहां अगर कोई थोड़ी बहुत लड़ाई होगी तो वो इसके बैट्समैन करेंगे। रुको, अरे उस्ताद जी जय हो मेरा, मेरी मोटी मोटी चौड़ी चौड़ी आंखों वाला जयदेव उनादकट बहुत ही शानदार कला का प्रदर्शन करते हुए आज हार्दिक पांड्या को आना चाहिए भाई ऊपर है। देखिए बड़ा स्कोर है, बड़ा ऑलराउंडर है, ऑलमोस्ट जैक कैलिस के लेवल का, लेवल का नहीं सॉरी माफी चाहता हूं, बड़ा ऑलराउंडर है, जैक कैलिस से बड़ा ऑलराउंडर है। तो आज तो फिर तीन नंबर पे ठीक नहीं रहेगा क्या? तीन पे भेज देते हैं आज तो, हैं और क्या। नहीं वेस्ट ऑफ टाइम ही करना है ना, और सॉरी वेस्ट ऑफ टाइम तो वो करता नहीं है। तो जल्दी आओ, जल्दी जलील हो जाओ, आराम से बैठो फिर एसी में जाके, क्यों एवं टेंशन में पड़े हुए हो। बाकी यहां से मुझे रोहित का चाहिए है पचास साठ, थोड़ा तेज चाहिए है। हाँ सेंचुरी की डिमांड मत करना, सेंचुरी बाद में लगवा दूंगा। हाँ मैं पंजाब की टीम के खिलाफ लगवा दूंगा, चिंता मत करो। नहीं हमारा लिविंगस्टन भी लगाएगा, चेंज कर लेगा, टेंशन नहीं लेनी तुम लोगों ने। तो भाई लोगों आज क्या क्या रिकॉर्ड बन गए हैं ये तो सबको तुमको पता ही है। सबसे बड़ा तो यही है कि 277 रनों का आईपीएल का सबसे बड़ा रिकॉर्ड। और ये एक्चुअली जैसे ही 15 ओवर हुए थे, 15 नहीं एक्चुअली 10-12 ओवर हुए थे ना, ये तब ही दिखना चालू हो गया था कि आज आरसीबी का रिकॉर्ड टूटेगा। और देखो समय किस तरीके से घूमता है, मैंने वो स्टार्टिंग में ही तुम लोगों को पिक्चर दिखाया है, समय किस तरीके से चलता है, किस तरीके से समय काम करता है। कल कल तक जो rohit sharma को दाएं से बाएं भगा रहा था, आज उसको भागना पड़ गया है। क्यों? क्योंकि हाथ खड़े कर दिए थे मिस्टर हार्दिक पांड्या ने कि भैया हमसे तो कप्तानी हो नहीं रही है। काव्या दीदी के लिए बहुत अच्छा लग रहा है, हमेशा से ही शानदार काम करती है काव्या। हाँ, और ये फेंक सुपर चैट करने वाले, तेरी ऐसी की तैसी रवि, तेरी ऐसी की तैसी पेल दिया बेटे तेरे को। अबे हमारे पास जेन्युइन है, इससे बड़ी सुपर चैट वाले जेन्युइन लोग होते हैं हमारे पास, चिरकुट आदमी। चल हाँ जी, कितने लाइक करेंगे भाई? तैतीस हजार लाइक तो बनते हैं। ओ बेटे शॉट rohit sharma का एकदम ठुमके वाला शॉट, बहुत बढ़िया। हाँ जी, पीछे कुछ पिक्चर्स हैं भाई लोगों के लिए, प्रस्तुति करनी पड़ती है, प्रस्तुति करनी पड़ती है, क्या करें। ये देखिए आप अपने नजदीकी अस्पताल में जाइए, वैसे ही चले जाएं चक्कर मारने, वहां पे मरीजों के चेहरे पे ज्यादा रौनक मिलेगी, क्योंकि उनको ठीक होने के लिए एक उम्मीद रहती है, हौसला रहता है कहीं ना कहीं। लेकिन ये देखो, ये चलती फिरती लाश, चलता फिरता मरीज। अगला क्या है? अगला हमारा श्री श्री टुल्ला जी। श्री श्री टुल्ले ने अबे फिर मार दिया, ये तो छक्के पे छक्के मार रहा भाई rohit sharma। रोहित भैया 200 के स्ट्राइक रेट से ऊपर नहीं खेलेगा। यार मैं क्या सोच रहा हूं, आज एक प्रोग्राम बनाएं, हाँ या ना करना। एक काम करते हैं ना, रोहित भाई को 200 के स्ट्राइक रेट से खिलवाते हैं, 200 250 के। हार्दिक पांड्या 25 में 32 कैसा रहेगा? एक ही पारी चाहिए है किसी एक की, 25 में 27 या 25 में 32। जैसे ही कोई एक 25 में 27 या 25 में 32 या 33 करेगा, ये मैच लग जाएगा वहीं के वहीं। और मुझे लग रहा है जैसा वो बॉलिंग करके गया है ना, जैसी कप्तानी करके गया है उस्ताद होनी अपने हार्दिक पांड्या जी, मुझे लग रहा है ये मच मच पॉसिबल है। तो मेरी तो ये सलाह है भाई, बाकी तुम जैसे कहोगे वैसे कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। हाँ अच्छा जी, अगली पिक्चर क्या है? ओहो हो हो भाई हद हो गई भाई, इस लड़की के चेहरे पे भाई स्माइल देखनी है बस। हमारी जिंदगी का एक ही मकसद है इस साल, एक तो हमें टी ट्वेंटी world cup जीतना है, दूसरा इस लड़की के चेहरे पे मुस्कान देखनी है। ये है काव्या मरन, इस टीम की ओनर, बहुत खर्चा किया है बेचारी ने। ये पहली लड़की है जो लड़कों पे पैसा खराब कर रही है। हाँ हाँ पहली लड़की है भाई ये। क्या चाहती है बेचारी? दो चार पल की खुशी, दो चार पल की खुशी के लिए भाई कोई 15 करोड़, कोई 20 करोड़, कोई कोई साढ़े बीस करोड़, कोई अठारह, कोई 12 करोड़, कोई 14 करोड़, कोई 8 करोड़, कोई 5 करोड़, पता नहीं कितने करोड़ों के प्लेयर खरीद रखे हैं लड़की ने। लेकिन खुशी है कि आ, आने का मन, आने का नाम नहीं दे रही है। देखो जब आप 278 रन चेज करते हो ना, <laughs> तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है, आंख बंद करके आपको बस बल्ला घुमाना है, और इस टाइम वही हो रहा है और यही करना है एक्चुअली। इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। नहीं ये नहीं, मतलब मैच के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है आपके पास। तो मुझे ऐसा लगता है। अच्छा डिमांड, अब चलो पूरा देख लो, कोई बात नहीं। नहीं मैं तो देखिए जी, मैं तो सामाजिक कार्य करता हूं, मैं तो भाई लोगों के लिए ही काम करता हूं। लो लो मैं भी चला जाता हूं, लो ये लो मुझे भी हटा दो, लो बस पड़ गई शांति। अरे देखो मैं इकलौता यूट्यूबर हूं जो लोगों की मन की बात जानता है। हाँ बछड़ी ऑन फायर, बछड़ी छक्के पे छक्के लगा रही है। तो भाई लोगों 80 रन का पावर प्ले था सनराइजर्स हैदराबाद का। यहां पे रोहित एंड कंपनी को 91 का लगाना पड़ेगा एटलीस्ट, क्योंकि इससे नीचे बात नहीं बनेगी। ये मेरा आ, अपना आ, अपना क्या बोलते हैं इसको, छपरू भाई दाएं से बाएं भागते हुए, ट्रेविस टुल्ला नाराज था जिस तरीके से आउट हुआ, लेकिन फिर भी वो बहुत अच्छी पारी खेला है, अच्छी नहीं कमाल की, उधेड़ के रख दिया उसने। ऐसा उधेड़ा है आज मुंबई इंडियंस को कि सिलने की गुंजाइश तो नहीं बची। नहीं नहीं नहीं, रिप्लेसमेंट ही होएगी, सिलाई तो नहीं हो पा रही है। और अगर एक दो बार और ऐसी पिटाई हो गई ना, याद रखना ये कप्तान बदल जाएगा, इस चीज को याद रखना। यार ये कौन गरीब आदमी कुट रहा है? भुवी कुट रहा है भाई। आज भुवी भुवी भाई का उन्नीसवां ओवर आज ही एक्टिवेट हो गया क्या? ऊपर से ही एक्टिवेट हो गया क्या? हाँ जी, अभिषेक शर्मा ने तो कमाल कर दिया भाई। पीयूष चावला को तो भाई ओ हो हो हो, ये देखो, आ जाओ आ जाओ सारे आ जाओ, कहीं सारे इकट्ठे हो जाओ, ये ये चल रही थी कप्तानी। अब पैट कमिंस का है भाई, अब पैट कमिंस का एक अच्छा खासा टेस्ट होगा। यहां से मुंबई इंडियंस की जीत क्या है? लगा दो ढाई सौ रन, देखो ढाई सौ रन लगा दो तो जीत है तुम्हारी, मैं सीरियसली बता रहा हूं, ढाई सौ रन लगा दो जीत है तुम्हारी। अगर तुम बड़े मार्जिन से हार गए, अगर कहीं बीच में कोलैप्स वाली सिचुएशन आ गई तो भैया फिर तो खत्म है कहानी, ये चीज याद रखना। हाँ जी, तो ये अब है भाई, अब मैं मैसेज पढ़ूंगा तुम लोगों के। हाँ चलो आ जाओ भाई लोग, सारे भाई लोग मिलके आ जाएं, अब मैसेज पढ़ेंगे सब भाइयों के। जिस भी भाई ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, मीटर खींच के रखो, ढील देनी नहीं है। बछड़ी पगला गई है आज, बछड़ी का आज बछड़ी का प्रेशर में प्रेशर में परफॉर्मेंस आ रही है, चिंता मत करो, घबराहट में चौके छक्के लग रहे हैं। हाँ थोड़ा सा तो वो भी करेंगे ना यार, मतलब देखो 278 चेज कर रहे हो आप, 278 में आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है भाई, ऑप्शन ही नहीं है कोई। चलो जी, अब मैं ऐसे ही पढ़ने चालू करते हैं भाई सब लोगों के। रोहित भाई के तो रन चाहिए ना तुमको, बता दो, अगर नहीं चाहिए तो मैं बताऊं। बछड़ी अभी बॉल खड़ी करके चली जाएगी, बछड़ी की चिंता मत करो तुम। बछड़ी काफी व्यवहारिक आदमी है, व्यवहारिक बच्चा है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बछड़ी ज्यादा ज्यादा उछल कूद नहीं करती, बछड़ी हमारे कहने में है। अभी बॉल ऊपर खड़ी करेगी, थोड़ी देर में निकल लेगी। पिछले मैच की भी फ्रस्ट्रेशन है ना, वो भी निकाल रही है मेरी बछड़ो। स्मिथ पैट भाई कह रहा है it's okay to be unique, yo bro, जलालत on fire, it's okay to be unique, absolutely unique. ये तो कुछ ज्यादा ही यूनिक हो गया भाईजान, ये तो कुछ ज्यादा ही यूनिक हो गया। रमनूर कह रहा है नहीं यार हमारे पास ट्रॉफी नहीं थी, पर हमारा ये बेस्ट रिकॉर्ड था 263। हाँ बताओ, आरसीबी का, आरसीबी के पास एक ही तो रिकॉर्ड था, एक ही तो घमंड करने को चीज थी, वही तोड़ दी आज। बताओ यार, ना ट्रॉफी थी, बताओ यार भाई। सनराइजर्स हैदराबाद के 40 रन थे, नहीं उसमें वो इसलिए 40 थे क्योंकि मयंक अग्रवाल ने काफी आतिशी पारी खेली थी, इस चीज को ध्यान रखो। एक मिनट, हाँ थोड़ा अच्छे से बैठ जाऊं मैं ना, एक्साइटमेंट में ना वो इंट्रो को एक्सपोर्ट करना ही भूल गया था, मतलब इतनी कुटाई हो रही थी भाई, मैं भूल गया था, क्या करूं। छक्का आ गया, एक लिख रहा रोहित छक्का, अबे रोहित ने छक्का मारा है, ऐसे लिख, इतना क्या जल्दी हो रही है। शहबाज, ए भाई, अरे इसका तो वैसे भी अठारह रनों का ओवर होता है, यहां तो ये अट्ठाईस देगा भाई। ये तो पैट कमिंस ने पंगा ले लिया। ये तो नॉर्मल दिनों में जहां कोई नहीं पिटता वहां अठारह दे के जाता है। हाँ वरदान भाई, मैन विद जीरो लवर्स, है? क्या मतलब? शहबाज ऑन फायर। <laughs> भाई ऑप्शन नहीं है ना यार, ईशान के पास ऑप्शन नहीं है, किसी के पास भी ऑप्शन नहीं है। अभी रुको तुम, श्री श्री हार्दिक पांड्या जी आएंगे अभी देखना, नंबर तीन पे उतरेंगे आज लड़ाई लड़ने। हाँ आज देखना तुम श्री हार्दिक पांड्या जी की बैटिंग देखो तुम। भाई मुझे तो उम्मीद है लीडर है भाई, अगर लीडर है तो नंबर तीन पे आ जा भाई, नंबर तीन पे आ, लड़ाई ऊपर से लड़ी जाएगी। बताओ, मैंने कहा था बछड़ी अभी खड़ी कर देगी, बोल बछड़ी की चिंता मत करा करो तुम। हाँ बछड़ी अपने कहने में है तेरह में चौंतीस। देखो मयंक अग्रवाल का और इसका यही फर्क था, वो तेरह में ग्यारह करके गया था, ये तेरह में चौंतीस करके गया, तो ये डिफरेंस रहेगा। हो सकता है ये पावर प्ले में बीस रन एक्स्ट्रा बना दे, क्योंकि वो मयंक अग्रवाल वाला ही वो रहेगा। चलो जी, हाँ हार्दिक तो आया नहीं, नमन आ गया भाई साहब। आगे बढ़ते हैं। हाँ रमनूर भाई ये तो बात है यार, आरसीबी के पास एक ही तो चीज थी घमंड करने को, वो भी इन्होंने तोड़ दी यार। ये छपरी को यार कैप्टनसी का सी नहीं पता, अबे सब पता है उसको यार, बिना अच्छी कप्तानी के यार देखो दो सौ सतहत्तर रन बने हैं आईपीएल में, जब भी ये चीज याद की जाएगी ना तो श्री हार्दिक पांड्या जी की कप्तानी हमेशा याद रखी जाएगी। हार्दिक पांड्या जी की कप्तानी अमर रहे, हार्दिक पांड्या जी की कप्तानी अमर रहे। इसकी जीएनडी फाड़ दी, नमन रहे, नमन नहीं अमर रहे। हाँ शर्मिष्ठा मुखर्जी, ये पीटरसन और लारा भी छपरी का मजा ले रहे हैं, पूरी दुनिया ले रही है भाईजान, पूरी दुनिया। वो गेट के बाहर खड़ा हुआ जो चौकीदार है वो भी कल गाना गा रहा था, क्या था वो गाना? आ, झूठ बोले कौवा काटे, काले कौवे से डरियो, मैं तेरी टीम छोड़ दूंगा तुम मुझे पेलते रहियो। वाह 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 वाह, बहुत बड़ा भजनी हूं मैं। एलियन एक्स भैया, अगर एमआई की जगह आरसीबी होती तो क्या होता टारगेट?
यार देखो, it's it's not about RCB और Mumbai Indians, it's all about कि एबी बाबा ने जब कहा है कि ये टीम खतरनाक है, इसका मतलब ये टीम खतरनाक है। इस चीज को आप लोग जरा संज्ञान में लाएं, ध्यान में लाएं और इस पे अमल करें। हाँ, ये मुंबई इंडियंस की गलती नहीं है भाई। हाँ भाई यार देखो, एक रन आउट तो बनता है भाई, थोड़ी सी वैरायटी आ जाएगी। नहीं अभी तक रन आउट नहीं हुआ है यार, एक वैरायटी आ जाएगी अगर एक रन आउट हो जाए तो। rohit sharma का कैच हवा में, जैसा कि एज पर प्लान हम चल रहे हैं, रोहित भैया का कैच छोड़ दिया गया है। देखिए मैसेज इज वेरी क्लियर, हमने प्रोग्राम में कोई चेंजिंग नहीं मांगी है। हार्दिक पांड्या जी ने टॉस जीता, उन्होंने कहा मैं पहले बॉलिंग करके जलील हो जाऊंगा। हाँ वो तो हो लो, कोई बात नहीं। ये वो टॉस कराने वाले के भी गले मिलके आया है आज। एक लड़का खड़ा था सनराइजर्स हैदराबाद का उधर दाएं बाएं, वो अपना पानी पी रहा था, पीछे से जाके उसको भी मिलाया गले। जिसके भी गले मिलके आता है वो पीछे से गंदी गाली निकालते हैं इसको, फिर इसके फर्क ही नहीं पड़ रहा, असर ही नहीं पड़ रहा इसके। तो एज पर प्लान चल रहा है भाई साहब काम, क्योंकि अभी रोहित भैया का 200 का स्ट्राइक रेट है, अभी रोहित भैया के 40 रन और बनवाने हैं। हाँ ये कैच छोड़, ये कैच नहीं छोड़ा है, ये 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 एज पर प्लान चल रही है काम, तुम टेंशन मत लो। रौनक कह रहे हैं SRH ने एमआई की जीएनडी फोड़ दी। हाँ बिल्कुल फोड़ दी भाई। अभी कह रहा है it's okay to be unique भाईजान, जी भाईजान। हाँ पैट कमिंस आ गया है, चार ओवरों में 59 है, तो पावर प्ले तो इनका भी जाना ही चाहिए, नब, इनका 90 का जाना चाहिए actually power play. S P R N P R GT में सिर्फ आशीष सर ने बचाया बछड़ी को, क्या स्कोर बनाया SRH ने, मजा आ गया। हाँ वो ठीक है, बट ये क्या है, जीटी में, जीटी में सिर्फ आशीष सर ने बचाया है बछड़ी को, जीटी में कैसे बचा लिया बछड़ी को? अरे बछड़ी ishan kishan को बोलता हूं मैं। हाँ तू छपरी लिख रहा होगा, बछड़ी लिख दिया तूने। बहुत ही शानदार शॉट, छह रन। हालांकि पावर प्ले नहीं होता तो ये बिल्कुल हाथों में थी। तो rohit sharma से तो कोई तकलीफ नहीं है, rohit sharma तो बनाए, कोई दिक्कत नहीं। जैसे ही रोहित आउट होएगा इनका वही वाला काम होएगा उस दिन वाला। हाँ अभी देखो तुम। सोहेल अली कह रहा है ऐतिहासिक waste of time by Travis Tulla Abhishek Klaasen, good support from एडा भाई, महाफे को फर्स्ट ओवर नहीं देना चाहिए था। नहीं वो इसलिए दिया है क्योंकि ट्रेविस था वहां, अगर ट्रेविस नहीं होता फिर यही बॉल लेके भागता। हाँ और ये काव्या दीदी से रिक्वेस्ट है, मतलब मेरी नहीं, तुम समझ लो तुम। हाँ इससे, इससे रिक्वेस्ट है, ये अंदर जाके बैठ जाए तो अच्छा होगा, दो चार विकेटें गिरेंगी फिर आज ही आखिरी में उछलने।
ये जैसे ही हंसती है मैच के लगने चालू हो जाते हैं। पर 278 बहुत बड़ा टोटल है, चिंता मत करो तुम यार। आउट आउट ऐसे गलत मत लिखा करो तुम, अभी रन रहते हैं काफी। तो rohit sharma आउट होते हुए, तो ये पैट कमिंस वर्सेस rohit sharma का जो लव स्टोरी है ये खत्म होने का नाम नहीं ले रही है भाई साहब। मुझे लगता है रोहित भाई के लिए तालियां हो जाए। 12 बॉल में 26, 200 से ऊपर का स्ट्राइक रेट। देखिए भाईजान, देखिए प्लान 200 से ऊपर के स्ट्राइक रेट का था। हाँ मैं प्लान पहले ही बता दूं, हाँ थोड़ा सा फिनिशिंग नहीं हो पाया अच्छा, लेकिन प्लान यही था कि 200 से ऊपर का स्ट्राइक रेट हो। अब यहां से कोई 120-30 के स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर जाए एक बंदा, और अगर वो बंदा उस्ताद होनी, अगर पांड्या जी हों तो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो मुझे लगता है बहुत अच्छी पारी खेली है रोहित भाई ने। रोहित भाई बहुत बढ़िया, हाँ बस लव यू हो गया है तुम्हारे साथ। बिल्कुल ऐसा ही करना था आज, क्योंकि देखिए समय की रिक्वायरमेंट है भाई साहब ये। आगे बढ़ते हैं जी। निखिल अवस्थी, निखिल अवस्थी कह रहा है छपरी की कैप्टनसी देख के लग रहा है सब आठ टीम में, आठ टीम ने डिसाइड कर लिया है 26 मई को फाइनल में सीएसके के अगेंस्ट एमआई नहीं खेलेगी, इंजरी सून। देखो अगर इसी तरीके से ये चलता रहा ना, इसका तो कुछ ना कुछ होने वाला है, कुछ ना कुछ टूटने वाला है इसका तो। देखो पिछले मैच में लोगों ने इसका सारा भूत उतार दिया था, जीता हुआ मैच ये अपनी खुद की गलती से हारा था। इस मैच में तो भाई जो तोड़ा है ना इसको, ये तो बस अपने ही, अब तो ये जो बैटिंग करेंगे ना अब ये, क्योंकि रोहित आउट हो गया, अब ये जो बैटिंग करेंगे ये अपने पाप धोएंगे बेसिकली। थोड़ा सा ये हो जाएगा कि देखो तुमने हमें मारा हम तुम्हें मारेंगे, बस इतना ही है और ज्यादा कुछ नहीं है। और तुमने डिसाइड कर लिया है चेन्नई वाकई ही जा रही है 26 मई को, वेरी गुड यार, ये मुझे हौसला बहुत अच्छा लगा तुम्हारा। पीयूष कत्याल 277, two plus seven plus seven is equal to सोलह, वन प्लस छह सेवन, थाला फॉर ए रीजन। हाँ मैं भी सोच रहा था ये वाला आया नहीं अभी तक, हाँ ये वाला मैंने कहा गणित का टीचर आया नहीं अभी तक। थैंक यू पीयूष। प्रणव कह रहा है ब्रेक में कैप्टनसी हटा दो 33 की, कुछ भला होगा। ब्रेक में कैप्टनसी हटा दो, ब्रेक में कैप्टनसी हटा दो, ब्रेक में कैप्टनसी कैसे हटा दो? उसने कप्तानी छोड़ दी है, वो तो कर ही नहीं रहा था, उस, उसने तो हाथ खड़े कर दिए थे भाई, कप्तानी तो हुई नहीं उससे, वो तो उस तो तीसरे ओवर में उसका हो गया था, वो तो बोंदड़ गया था भाई, कंफ्यूज हो गया था, वो पगला गया था। वो एक गाना है ना, बावला हूं मैं बावला, बावला है तू बावला, तो वो तो उसका तो वही वाला काम हो रखा था। ये तो इतनी कुटाई हुई है, मुझे तो गाना ही नहीं समझ में आया कि गाना क्या लगाऊं।
फिर मैंने जैसे तैसे वही लगा दिया कि छछुंदर के सर पे ना भाई चमेली, कहाँ गंग, कहाँ गंगू तेली, कहाँ राजा भोज टाइप, वो लगा दिया मैंने। तो मैंने कहा यही लगा देते हैं अभी के लिए तो अच्छा है। पैट कमिंस का बहुत ही शानदार ओवर, मात्र आठ रन दिए हैं, एक विकेट लिया है, पांच ओवरों में 67 रन हो चुके हैं। इस टाइम पे सनराइजर्स हैदराबाद के थे जी फिफ्टी एट रन, लेकिन वही वाला मोमेंटम, अब अभिषेक वाली पारी कौन खेलेगा वो जरूरी है, ये देखना बाकी है। आयुष कुमार सिंह, टूटा है हाईएस्ट आईपीएल टोटल का घमंड। एक तो रिकॉर्ड था आरसीबी के पास, सही बात है यार, ये तो दुख की बात है वैसे, एक ही रिकॉर्ड था, वो भी वो भी इनसे जालिमों से सहन नहीं हुआ भाई। और मैं तो हूं पंजाब, पंजाब की टीम से ज्यादा, उसके बाद आरसीबी है, तो मेरे लिए तो और भी डबल दुख है। हमारे पास तो वो वाला रिकॉर्ड भी नहीं है, ना ट्रॉफी है, हमारे पास तो लड़कियों की टीम भी नहीं है। हाँ वो भी नहीं रहा। कल तक बस सुना था, धागा खोल दिया, आज तो देख भी लिया, आज तो धागा खोल के तोड़ के यूं करके फेंक दिया है दूर। अर्पित पटेल, SRH ने पूरी एमआई मैनेजमेंट का घमंड तोड़ दिया है। मैनेजमेंट है कहां? अरे इनसे बढ़िया मैनेजमेंट गोलगप्पे वाले के पास मिल जाएगी, वो जो तालमेल करके जो डालता है ना गोलगप्पा, हाँ पानी पूरी होती है कई जगह पे, वहां मिल जाएगी तुमको। तिलक, तिलक याद रखियो, तेरा 49 होने नहीं दिया था यार, ये तो आउट लग रहा है, नॉट आउट है भाई साहब। शहबाज भी डेनियल विटोरी बना हुआ है, हद हो गई यार। मतलब यार समय देखो, समय ना दिखता नहीं है, लेकिन क्या क्या दिखा देता है इंसान को। नहीं हाँ बच गया बच गया, नहीं नॉट आउट है, लेग स्टंप पे जा रही है बॉल। जेम्स कह रहा है पैट कमिंस, मैं कुछ नहीं करता हो जाता है। हाँ ये भी ठीक है, मैं कुछ करता नहीं हूं भाई, मेरे से हो जाता है, ये बात तो है भाई, ये बात तो बिल्कुल ठीक है। मतलब हार्दिक, श्री हार्दिक पांड्या जी की कप्तानी से पहले मुंबई इंडियंस अक्सर हारे हुए मैच जीतने में फेमस थी। तब लोग फिक्सिंग फिक्सिंग चिल्लाते थे, शक हो जाता था लोगों को। ये उल्टा ही चल रहा है, यहां पे ये चल रहा है कि जीतना तो छोड़ो, कुटाई, उसके बाद और सुताई, फिर और टुकाई, फिर और जुलूस। मतलब जुलूस की भी एक सीमा होती है ना, वो मुझे लगता है पार हो जाएगी एक आध मैच में। और हाँ शहबाज भाई अपनी पूरी फुल फॉर्म में बॉलिंग डालते हुए, बताओ शहबाज भी यॉर्कर मार रहा है, समझ में आ रही है किसी को कुछ? ये यॉर्कर मार रहा है शहबाज, मुझे लग रहा थंबनेल में फोटो लगानी पड़ेगी शहबाज की इस हिसाब से तो।
प्रतीक राय, आज हमारा श्री श्री 108 महाराज उस्ताद जी उस्ताद जी पांड्या पुत्र उस्ताद हार्दिक पांड्या जी ने 24 बॉल 4 ओवर में 46 रन देके खुद ही वेस्ट ऑफ टाइम नहीं किया, वेस्ट ऑफ टाइम नहीं की। नीता ताई ने छोटू को कॉल किया है और भाई मैं अभी हांगकांग से हूं। हाँ थैंक यू भाई, तुमने ये लिख दिया क्योंकि मुझे वो करेंसी समझ में आ नहीं रही थी। थैंक यू भाई, तुमने लिख दिया, बता दिया हांगकांग से हो तुम। नहीं नहीं, बात बात बिल्कुल ठीक है भाई, उसने खुद भी देखो वेस्ट ऑफ टाइम तो करना नहीं है। अब देखो ना, बछड़ी ने वेस्ट ऑफ टाइम नहीं किया, ठीक है, रोहित ने भी नहीं किया, उम्मीद है तिलक भी ना करे, और अगर करेगा तो देखो फिर हार्दिक जी तो बुरा मान जाएंगे। देखो ठीक है यार, कप्तान जैसा कहेगा वैसा टीम को करना पड़ेगा, चाहे वो गलत है चाहे वो सही, ठीक है, बस सीधी सी बात है। हाँ बाकी प्रतीक राय भाई हांगकांग में एकदम खींच के रखना है मीटर, हाँ ढील नहीं देनी, पता लगना चाहिए कि हिंदुस्तानी भाई आया हुआ है हांगकांग में, चक के रखो मीटर। हाँ और ये बहुत बढ़िया पारी चल रही है इस टाइम, मुझे लग रहा है 49 रन जो होने नहीं दिए थे हार्दिक ने, वो याद आ गया है तिलक को। तिलक जैसे ही बैटिंग करने आता है इसको वो उनचास रन याद आ जाते हैं। लगा हुआ है वो, कितने हो गए, छह ओवर पूरे हो गए, चलो जी छह ओवर पूरे हो गए हैं, 72 रन। तो पावर प्ले में, अरे रे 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 रे, तो पीछे रह गए पावर प्ले में भाई। अरे कलाकार का पेन कहाँ चला गया? असल में इतनी सुताई हुई है भाई, पेन पन सब दाएं बाएं गिर गए भाई, पता नहीं कहाँ चला गया भाई कलाकार का पेन। चलो याद रखेंगे, 72 72 बाद में नोट कर लेंगे। देखो भाई कह रहे हैदराबाद बी लाइक, ले मुत दिया तुम्हारे फ्यूचर पे। यार मैंने तो पहले भी कहा था, देखो फ्यूचर देखा है चेन्नई ने, फ्यूचर देखा है गुजरात ने, ये क्या, ये ये कौन, ये ये लंगड़ाता हुआ फ्यूचर है यार भाई यार, ये थोड़ी ना फ्यूचर होता है। 76 है, हाँ 76, अब अब अपडेट हुआ है भाई, इधर थोड़ा स्लो चल रहा था वो। हाँ 76 है भाई, ठीक है ठीक है, पीछे ही रह गया, मतलब हैदराबाद से पीछे ही रह गया, जबकि वहां मयंक अग्रवाल ने 13 बॉलें खराब की थी भाई। उमरान मलिक आ गया भाई, इंपैक्ट प्लेयर आया है, ये इंपैक्ट ही आया होगा क्योंकि उमरान मलिक तो था नहीं पहले 11 में। इष्टप्रीत ए भी भाई, it's okay to be unique, पिट गया छपरी यो पाईजान। यार वैसे देखो उमरान मलिक डिजर्व करता है यार विकेट वगैरह नहीं। और खबरदार अगर मेरे हार्दिक मेरे हार्दू को किसी ने खराब कप्तान बोला तो हंसते हुए गया है बाहर। कमाल है यार भाई यार, कमाल है यार भाई। अरे किसको हंसते हुए दिखा रहा है भाई? अरे यार इसको इसको कोई क्यों नहीं बताता भाई, तू बेवकूफ लग रहा है। एक टीम 277 ठोका है तेरे को, अभी अभी सुताई करी है तेरी नीचे डाल के, और तू हंसते हुए जा रहा है, क्या शो कर रहा है कि मैं अभी भी कूल हूं।
इससे ज्यादा दुख तो इन लड़कों को था, bumrah को और इनको। बहुत अच्छा स्टॉप किया यार, बहुत बढ़िया स्टॉप किया। ये कहीं ना कहीं कैच भी कर सकता था अगर हाथ हूथ पे लग के गया है तो। बहुत ही अच्छा स्टॉप किया, सीधे सीधे चार रन तो बचाए हैं भाई। दी ए ए एफ जी भाई हार्दिक ओपनिंग करके सेंचुरी मारेगा, नहीं भाई वो तो नहीं हुआ। हाँ हार्दिक जी आएंगे, देखो तीस चालीस रन का योगदान तो करेंगे हार्दिक जी। श्रीमान जोशी, इनके नाम में ही इंडिया है, टुल्ला पेलेगा ही। हाँ हाँ हाँ, मुंबई इंडियंस के नाम में इंडिया है। और देखो टुल्ला, और टुल्ला टुल्ला ना नीली जर्सी देख के एक्टिवेट हो जाता है बाय द वे, अगर किसी को ना पता हो तो, इफ यू नो, बस ठीक है फिर आगे बढ़ो। थोड़ा दुख तो होता है ये बात बोलने में, बट क्या करें। दीपक भाई हम आरसीबी वालों ने यार क्या बिगाड़ा था यार। अरे यार अच्छा लग रहा है, तुम छोड़ो ना, तुम दोबारा बना लेना, दो सौ अस्सी बना लेना तुम दोबारा, क्या कर रहे हो यार तुम। हाँ और अब ये 49 रन का रिकॉर्ड तोड़वा दो यार। नहीं वो तुम्हारे नाम ही रहेगा, वो नहीं टूटेगा, वो नहीं हो पाएगा, वो तुम रख लो। सनराइजर्स हैदराबाद वही कह रही है, वो तुम रख लो, ये दो सौ तिरसठ वाला हम तोड़ के हम रख लेते हैं। बहुत ही शानदार छह। नहीं देखो टांगों पे बॉल मत डालो, टांगों पे डालोगे तो फिर दिक्कत रहेगी, अच्छा बॉल डालो। स्मिथ पैट भाई आज बहुत बड़ी अमाउंट हारूंगा आई नो, बट कुटाई देख के मैं बहुत मजे मजा आया। टुल्ले ने पेल दिया भाई हार्दिक को, पकड़ के पटका है। अरे यार तुमने मुंबई इंडियंस पे क्यों दाव खेला है यार स्मिथ भाई, फिर तुम मुझको सीरियसली नहीं लेते यार भाई, दिल तोड़ दिया यार तुमने यार आज भाई। तुम यार हद होगी यार, हम हम बंदों को यार सीरियसली नहीं ले रहे हो यार तुम। चलो मजा, मतलब ये पहला आदमी है जो कह रहा है भैया हारूंगा भी और फिर भी दुख, फिर भी मजा आ रहा है। कुणाल सिंह भैया आज पहली बार, भाई मैं जल्दी जल्दी मैसेज पढ़ता हूं क्योंकि मुझे जाना भी है, फिर दोबारा आएंगे ना आराम से। रोक ले रोक ले पैट कमिंस। कुणाल कह रहा भाई आज पहली बार किसी को, अच्छा किसी का चमत्कार होते हुए देखा है। हम्म भाई लोगों मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज सुपर चैट रोक लो अपनी अपनी, बड़ी ही हम्बल रिक्वेस्ट है भाई, क्योंकि जब दोबारा लाइव आएंगे ना भाई तब करेंगे, आराम से तसल्ली से बात करेंगे, ठीक है। ऑलरेडी बयालीस मिनट का लाइव हो गया भाई, रोक लेना प्लीज, सब भाइयों से रिक्वेस्ट है। आ, हाँ चमत्कार होते हुए देखा तुमने आज पहली बार, हमने भी देखा है हाँ, लेकिन पहली बार नहीं देखा है।
हार्दिक से मुझे पूरी उम्मीद थी कि ऐसा ही होगा। रेवेन फुरी, भैया इसे कहते हैं भगवान की मार। बिल्कुल मैंने भी यही कहा है, स्टार्टिंग मैंने यहीं से की थी भाई। आज सुकून मिला है, एमआई की इसी जलालत का इंतजार कर रहा था मैं, और ये कोई एक्सपेक्टेड था। और हैदराबाद से बच के रहना, ये कोई तुक्का नहीं है इनका, याद रखना। इन इस टीम के पास बेंच पे भी ग्लेन फिलिप्स बैठा है, ये याद रखना भाई लोगों। जब जब सिक्स लग रहा था अंबानी का मुंह दिखा रहे थे, मुझे मजा आ रहा था। मजा, अरे भाई बस और कर लो और और यार देखो, मैं अभी भी आप लोगों को एक बात बता दूं, मैंने ये पिछले ढाई तीन महीने में ये करीब ये बात, ये जो लाइन अभी मैं बोलूंगा, ये मैंने करीब करीब पता नहीं शायद 500 बार बोल दी होगी, इसलिए मैंने आज स्टार्टिंग में ये यूज नहीं करी लाइन, लेकिन अब बोल रहा हूं। rohit sharma के साथ इन लोगों ने, एक शरीफ आदमी के साथ, एक भोले भाले आदमी के साथ, उसका नाम शाना है यार, लेकिन वो है शरीफ बंदा, इन लोगों ने चलाकी करी है, उसके पीठ पे छुरा चलाया भाई इन लोगों ने, और वो जैसे तैसे करके वो घूंट भी भर गया उस दुख की। लेकिन ऊपर वाला कह रहा है कोई दिक्कत नहीं यार, मैं बैठा हूं रोहित तेरे लिए, तू टेंशन ना ले, मैं करता हूं इनका हिसाब किताब। कर दिया भाई, और अभी तो शुरू हुआ है मामला यार, अभी तो शुरू हुआ है। चलो जी, तिलक का सौ का स्ट्राइक रेट अब आया है छक्का लग के, नहीं तो उसका स्ट्राइक देखो भाई, उसने मैनेजमेंट को मुंह भी दिखाना है यार। दिव्यांश कह रहा है इतनी फट गई थी कि रोहित को कप्तानी करनी पड़ी, तीसरे ओवर में हाथ खड़े कर दिए थे इसने। जैसे ही तीसरे ओवर में 22 रन पड़े थे ना, ये वहीं पे वहीं पे हलबला गया था भाई ये आदमी। संपत सिंह सहगाल सर जी, मार मार के मोर बना दिया, मोर तीतर बना दिया सर जी, तीतर। बेचारा छपरी ओवर एक्टिंग करता ही रह गया। इसको जब लगातार तीन चौके लगे, ये किस किस ने देखी थी एक्टिंग जब लगातार तीन चौके पड़े थे? देखो तीन चौके पड़े, उसके बाद ए ठेकेदार क्या था ये ये पता क्या दिखा रहा है कि ओहो मैंने तो यहां फील्डिंग लगाई थी, यहां बॉल डाल दी, ओहो ये तो ग्राफिकली गलत हो गया। अरे भाई यार, इसको पहले यार एक्टिंग सिखाओ पहले ढंग की। कप्तानी तो ये सीख लेगा, ये कप्तान तो, इस कप्तानी तो सीखनी नहीं क्योंकि ये बहुत बड़ा कप्तान बनता है अपने आप को। इसका पहले एक्टिंग सिखाओ यार थोड़ी कि जेन्युइन लगे। इसको पंकज त्रिपाठी जी के पास छोड़ो यार थोड़े दिन, बताओ कोई तरीका है ये?
क्या था ये? पिटाई हो जाती है यार, क्या दिक्कत है। स्टुअर्ट ब्रॉड के छह छक्के लगे थे, उसने ये वाली बकैती की थी? की थी उसने? नहीं की थी। उसके चेहरे पे जेन्युइन पेन था। ये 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 दांत निकालता हुआ जा रहा है। अरे दो सौ सतहत्तर पीले हैं तुमको। तिलक गद्दारी करे बे बेटा। नहीं, ये छोटा बॉल डाल रहा है। मार्कंडे का भी वही करण शर्मा वाला हिसाब है, ये एक बॉल अच्छा डालेगा, दो बॉल वो डालेगा, बहुत छोटा डालता है। हाँ जी, संपत सिंह शेखावत सर जी ने कहा है इनका मोर बना दिया मार मार के, बेचारा छपरी ओवर एक्टिंग करता रह गया। एक गया तो दूसरा आया, फिर तीसरा, फिर चौथा, सब ठोकते ही आए, ठोकने ही आए थे। मुफाफा का तो <laughs> लिफाफा बना दिया। सर जी वो याद होगा, यहाँ पे बहुत सारे भाई लोग हैं, इनको भी पता होगा, वो लिफाफा नहीं है, उसमें फूंक भर के ना, फूंक भर के यूं करते होते थे, है ना, वैसे पाट दिया उसको। तो खैर वो बच्चा है, वो, उस, वो उसकी बेचारे की किस्मत खराब है कि वो ऐसे निकम्मे कप्तान के अंडर आ गया कि जिसको कोई सपोर्ट नहीं मिली, तो उसकी गलती नहीं बेचारे की। वो बॉलर बहुत अच्छा है, वो बड़ा ही तगड़ा बॉलर है एक्चुअली। कोटजे को भी जोरदार कूटा है, मुलानी को रुमाली बना दिया, मुलानी को भी देखो गलत यूज किया इसने। स्मिथ पैड भाई SRH ने, हाँ मतलब प्लानिंग करके पेला है। हाँ ओके, ये थोड़ा वर्ड मुश्किल है, मेरे से बोला नहीं जाता इसलिए मैं समझ गया हूं। नहीं देखो, उन्होंने bumrah पे ज्यादा आंख बंद करके वो नहीं किया है, उन्होंने रिस्क नहीं लिया है bumrah पे ज्यादा, तो ये चीज मुझे ज्यादा देख के अच्छी लगी। बाकियों को किसी को छोड़ा नहीं उन्होंने। तो भाई सौ रन कंप्लीट हो गए हैं 7.3 में, उनके सौ रन कंप्लीट हो गए थे सात ओवरों में, तो ये चल तो आसपास ही रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। दिवांकर यादव, हमारे उस्ताद जी का तीन लोगों ने टाइम वेस्ट कर दिया। बिल्कुल कर दिया भाई, बिल्कुल कर दिया। राघव अंबरसरिया भाई, भाई सुपर चैट रोक लो प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है, हमें जाना है, खत्म करना है, सातवां ओवर चल रहा है, दोबारा आऊंगा। हमें दूसरे लाइव के लिए 12-13 ओवरों से तैयारी चालू करनी पड़ती है, प्लीज रिक्वेस्ट है भाई, रिक्वेस्ट है। इसके बाद कोई भी ना भेजें भाई, रिक्वेस्ट है भाई, रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है भाई। इसके बाद जो मर्जी कर लेना, दो घंटे ढाई घंटे बैठेंगे इसके बाद, ठीक है, रिक्वेस्ट है भाई। शुभ्रांशु पानी भैया ये हुआ क्या आज? कुछ नहीं हुआ, ये, ये चमत्कार हुआ है। सुनने में आया है हार्दिक का आज आखिरी दिन है कैप्टनसी का। आरसीबी का दो का रिकॉर्ड पानी में गया छपाक। एमआई का आज आईपीएल 2024 वो भी छपाक ही है, उसको भी छपाक ही बोलो। ध्रुव पटेल थैंक यू भाई। MI management is same responsible as Hardik as Hardik for captaincy. Gunjan यार वो ठीक है, मैनेजमेंट भी मैनेजमेंट की भी उतनी गलती है, हार्दिक की भी मैं उतनी गलती मानता हूं।
मैं, मैंने तो ये बात बहुत बार बोली, आज सुबह वाली वीडियो में भी बोली थी ये बात, सुनो वो वीडियो जरा, आठ नौ दस मिनट का जितना भी वीडियो था सुनो उसको। शुभ्रांशु बानी, क्या ये टारगेट चेंज हो जाएगा? अरे नहीं, ये टारगेट चेंज वो टीम कर सकती है जिसकी नीयत में खोट ना हो, जिसका सब कुछ ठीक हो, वो कर सकती है, यहां से नहीं होगा। एक ही स्पेल अच्छा चाहिए है। दीपक मेरे भाई रुक जाओ ना यार, प्लीज रुक जाओ यार, हमें वापिस आना है। दीपक ये मैसेज मैं तुम्हारा अगले लाइव में पढ़ूंगा, इस इस सुपर चैट के बाद जितने भी आ रहे हैं मैं बाद में पढ़ूंगा। दीपक ये वाला मैसेज बाद में पढ़ेंगे, अगली लाइव में पढ़ूंगा भाई बाकियों के। देखो अभी बहुत सारे मैसेज ऑलरेडी पेंडिंग है। मोहम्मद वाफी भैया इतने रन तो world cup के फाइनल में नहीं थे <laughs> अगर ये ओडीआई होता तो ये स्कोर काफी कॉम्पिटिटिव था। हाँ ओडीआई में भी कॉम्पिटिटिव क्या, ये विनिंग टोटल है भाई। पीयूष कतियाल पाजी डर का माहौल तो है, अगर इन्हें इतना पेला है तो अपनी आरसीबी की खतरनाक बॉलिंग का खत्म है। आरसीबी आरसीबी की बॉलिंग मैच विनिंग बॉलिंग सिर्फ पंजाब के सामने ही हो सकती थी और वो हो चुकी है। अभी अभी तो बेचारा यश अकरम बना था, वो हो जाएगा, दोबारा खोल दिया जाएगा उसको। भाई लोगों अभी बहुत मैसेज रहते हैं, ठीक है, अभी मैं ये लाइव बंद कर रहा हूं, रिक्वेस्ट है आप लोगों से। अभी मैं बता देता हूं मुझे अगले लाइव में मैं यहां से शुरू करूंगा मैसेजेस। पीयूष कतियाल तक का मैसेज हो गया, मैं ये स्क्रीनशॉट ले लेता हूं, ठीक है। एलियन एक्स, सुमितव नायक, अभी डॉक्टर घोष भाई, ब्राइट सोच, गुप्ता, आयुष वर्मा, विब वाइटी, डॉक्टर घोष, लखन, शुभ्रांशु सिंह, दीप बटर्स, आयुष वर्मा, गोल्डी बराड़, एलियन, आशीष रावत, ऋत्विक, अभिनंदन कांबले और दीपक, ये सारे मैसेज अगले लाइव में आगे पढ़ेंगे भाई। एक बारी बाय कर दो, क्योंकि हमें ना दूसरे लाइव के लिए तैयारियां बारह तेरह चौदह पंद्रह आवर से तो पंद्रह आवरों से तो कैमरा ऑन करके बैठना पड़ता है। तो ये मेरी रिक्वेस्ट है, अगले लाइव में आगे मैसेज पढ़ूंगा और फिर जो दूसरे भी आएंगे उनको साथ में इकट्ठे कर लेंगे, ठीक है। चलो जी अब एक बारी जरा बाय कर दो फटाफट, क्योंकि नौवां ओवर चल पड़ा है भाई। देखो यहां पे एक स्मार्ट बॉलर चाहिए है आपको, एक स्मार्ट बॉलर चाहिए है जो थोड़ा ठीक स्पेल डाल दे और ये कहानी वहीं पे खत्म हो जाएगी। एक ही बॉलर चाहिए, ज्यादा नहीं, बाकी प्रेशर इतना है उनको हर बॉल पे मारना पड़ेगा, तो बॉल ऊपर खड़ी होगी, बस कैच अपने बेसिक नहीं छोड़ने हैं, अपने बेसिक ठीक रखने हैं, बाकी कोई नहीं है। चार लाख बयासी हजार सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और इसके बाद भी भाई आप लोगों का धन्यवाद ही है हमेशा के लिए, ठीक है। चलो दोबारा आते हैं भाई। बाय हो गया? हाँ बाय हो गया भाई। जितनी भी सुपर चैट बच गई भाई अगले लाइव में पढ़ूंगा आगे, ठीक है। मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूं उनका और फिर अगले लाइव में आगे सब पढ़ दूंगा। Thank you so much, good bye. बाकी आ, वो क्या बोलते हैं, आ, तीन चौके लग गए, ये ओवर एक्टिंग की दुकान। क्या देख रहा है भाई? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो। हार्दिक पांड्या भी लाइक कॉन्ट्रैक्ट में ये वाली कुटाई तो लिखी नहीं थी भाई जान यार भाई, ये तो बहुत ज्यादा कूट दिया यार मेरे पांडु को।
लग गए।
छछुंदर के सर पे न भाए चमेली, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली। क्या बना के मारा है वैसे आज मुंबई इंडियंस को?
कुत्ता बना दिया उन लोगों ने।
लाइक करो, सब्सक्राइब करो, मीटर खींच के रखो, ढील नहीं देनी भाई साहब, खींच के रख दिया मीटर, बावला बना दिया। बावला हूं मैं बावला, बावला है तू बावला, ये कह रहा होगा आज हार्दिक पांड्या। आओ जरा फटाफट खींच के रखो काम।